Good morning to all of you friends. आज मैं आप सभी के लिए फार्मिंग रिलेटेड डिफरेंट वर्ड्स लेकर आई हूँ। कृषि से संबंधित ये शब्द एक दूसरे से काफ़ी अलग हैं और इंटरेस्टिंग हैं, जो आगे की वीडियो में आप देखेंगे। फ्रेंड्स, जैसा हम सभी जानते हैं, भारत एक कृषि प्रधान देश है और यहाँ के लोग खेती करना पसंद करते हैं। Let us start the video. F A R M E R farmer, P E A S A N T peasant. इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ किसान होता है। किसान को अन्नदाता भी कहा जाता है। किसान का मुख्य कार्य होता है विभिन्न प्रकार से खेती करना। और आजकल के किसान नए नए आधुनिक मशीनों का प्रयोग खेती के लिए कर रहे हैं। F A R M farm. Farm का हिंदी अर्थ होता है खेत और हर फसल का खेत अलग होता है। जैसे चाय की खेती के लिए अलग प्रकार के खेत तैयार किए जाते हैं, आलू की खेती के लिए अलग प्रकार का खेत तैयार होता है, धान की खेती के लिए अलग प्रकार का खेत तैयार होता है और दलहन की खेती के लिए भी अलग प्रकार का खेत तैयार होता है। F A R M I N G farming. Farming का हिंदी अर्थ होता है खेती करना। कुछ लोग खुद से खेती करना पसंद करते हैं। आजकल ऑर्गेनिक खेती भी होने लगी है। कुछ खेती तालाबों में की जाती है, जैसे मखाना की खेती, सिंघाड़ा फल की खेती। S double E D seed. Seed का हिंदी अर्थ होता है बीज और बीज से ही पौधा तैयार किया जाता है। बीज फल के अंदर भी पाया जाता है। S O W sow. Sow का हिंदी अर्थ होता है बीज बोना। सबसे पहले खेत तैयार किया जाता है और खेत तैयार होने के बाद बीज बुआई का कार्य होता है।
F E R T I L I Z E R fertilizer. M A N U R E manure. इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ खाद होता है। कोई भी खाद किसी भी मिट्टी की उर्वरा शक्ति को बढ़ाता है और कुछ खाद प्राकृतिक होता है, जैसे गोबर। F E R T I L E fertile. F E C U N D fecund या फैकंड। इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ उपजाऊ होता है। किसी भी फसल के लिए मिट्टी का उपजाऊ होना बहुत ज़रूरी है। यदि मिट्टी उपजाऊ नहीं है तो फसल नहीं होगा। B A double R E N barren. M double O R L A N D moorland. इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ बंजर होता है। जिस मिट्टी में उर्वरा शक्ति नहीं होती है, मिट्टी उपजाऊ नहीं होता है, उस मिट्टी को बंजर मिट्टी बोलते हैं या बंजर भूमि बोलते हैं। और बंजर भूमि में, बंजर मिट्टी में किसी भी प्रकार की फसल नहीं होती है। B A R N barn. S S T A C K Y A R D stackyard. Barn और स्टैकयार्ड इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ खलिहान होता है। खलिहान एक बहुत बड़ा जगह होता है जहाँ सभी प्रकार के फसलों को रखकर उनसे अनाज निकाला जाता है। Insecticide, insect powder. Insecticide और इंसेक्ट पाउडर इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ कीटनाशक होता है। कीटनाशक का प्रयोग कीट कीटों को मारने के लिए किया जाता है जो कि फसल में लग जाते हैं। S O I L soil. C L A Y clay. Soil और क्ले इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ मिट्टी होता है। मिट्टी कई प्रकार के होते हैं, जैसे जलोढ़ मिट्टी, बलुई मिट्टी, काली मिट्टी, केवाल मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी में पान की खेती होती है और केवाल मिट्टी में सभी प्रकार के फसल उपजाए जाते हैं।
Cow dung, C O W D U N G, cow dung, D U N G, dung. Cow dung और डंग, इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ गोबर होता है। जो गोबर पुराना हो जाता है उसका प्रयोग खाद के रूप में होता है। Dung heap, dung hill. Dung heap और डंग हिल, इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ गोबर का ढेर होता है। एक जगह पर गोबर को इकट्ठा किया जाता है और इकट्ठा होते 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 गोबर का ढेर लग जाता है। S P A D E spade, H O E hoe, इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ कुदाल होता है और खेती में कुदाल का प्रयोग मिट्टी कोड़ने के लिए किया जाता है। P L O U G H plough, P L O W plough, इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ हल होता है। हल से खेत जोते जाते हैं, खेत तैयार किए जाते हैं। F U double R O W furrow, F U double R O W furrow. B R E A K break, G R O U N D ground. Furrow और ब्रेक ग्राउंड, फरो और ब्रेक ग्राउंड, इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ हल जोतना होता है। हल जोतकर मिट्टी को हल्का किया जाता है, खेत तैयार होता है। S C A R E C R O W scarecrow, scarecrow का हिंदी अर्थ होता है बिजुका। पक्षियों को डराने के लिए खेत में फसल, पक्षियों को डराने के लिए खेत में बिजुका तैयार किया जाता है, जिससे पक्षी फसल को बर्बाद ना करें।
C R O P crop. Crop का हिंदी अर्थ होता है फसल। फसल दो प्रकार के होते हैं मुख्यतः रबी फसल और खरीफ फसल। रबी फसल में चना, मूंग दाल, अरहर दाल आता है और खरीफ फसल में धान, मकई ये सब आता है। स्प्रेइंग इंसेक्टिसाइड। स्प्रेइंग इंसेक्टिसाइड का हिंदी अर्थ होता है कीटनाशक छिड़कना। फसलों में कीड़ा लग जाते हैं, कीट लग जाते हैं, तो फसलों को कीटों से और कीड़ा से बचाने के लिए कीटनाशक का छिड़काव किया जाता है। I double R I G A T I O N irrigation. W A T E R I N G watering. Irrigation और वाटरिंग इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ सिंचाई होता है। खेती में सिंचाई का महत्वपूर्ण योगदान होता है। W double E D weed. Weed का हिंदी अर्थ होता है खरपतवार। फसलों में या पौधों में बीच बीच में कहीं कहीं खरपतवार उग जाते हैं, जिसे हम खुरपी की सहायता से निकालते हैं, जिससे फसल अच्छा हो। S T R A W straw. Straw का हिंदी अर्थ होता है पुआल। जब जब सूखे घास से अनाज निकल जाता है और जो शेष बचता है उसको पुआल बोलते हैं, जैसा कि तस्वीर में दिख रहा है। H A R V E S T harvest. Harvest का हिंदी अर्थ होता है फसल काटना। जब फसल तैयार हो जाती है तो वह पौधा सूख जाता है और तब उस पौधे को तब उस पौधे को उस फसल को काटा जाता है, जिसे कहते हैं फसल काटना।
A X E axe H A T C H E T hatchet. Axe और हैचिट इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ कुल्हाड़ी होता है और कुल्हाड़ी का प्रयोग भी खेती के लिए किया जाता है। C O W S H E D C O W S H E D cowshed. Cowshed का हिंदी अर्थ होता है गौशाला। गौशाला में विभिन्न प्रकार के गाय रहते हैं, उन्हें समय पर भोजन दिया जाता है और समय पर पानी दिया जाता है। F double O sorry friend sorry F O double D E R fodder B A I T bait. Fodder और बेट इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ चारा होता है। S C A double B A R D scabbard. S C U D scud. Scabbard और स्कड इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ खुरपी होता है। खुरपी का प्रयोग मिट्टी कोड़ने के लिए किया जाता है, खरपतवार को हटाने के लिए किया जाता है। खुरपी छोटा भी होता है और बड़ा भी आता है। G R A double S grass F O R A G E forage. Grass और फॉरेज इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ घास होता है। जो मिट्टी उपजाऊ होती है उस मिट्टी में घास जरूर निकलता है। M O W mow H A Y M A K I N G hay making. Mow और हे मेकिंग इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ घास काटना होता है। जब घास बढ़ जाते हैं तो उन्हें समय समय पर काटना पड़ता है।
D I B dib. Dib का हिंदी अर्थ होता है खंती। खंती का प्रयोग भी खेती में होता है। जब गड्ढा गहरा करना हो तब उस स्थिति में खंती का प्रयोग किया जाता है। S I C K L E sickle. Sickle का हिंदी अर्थ होता है हंसिया। हंसिया से फसलों को काटा जाता है। जब फसल तैयार हो जाते हैं और फसलों को काटना रहता है तो हंसिया से काटा जाता है। Y I E L D yield. Yield का हिंदी अर्थ होता है उपज। B U double L O C K C A R T bullock cart. H A C K E R Y hackery. इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ बैलगाड़ी होता है। खेती से संबंधित जो भी उत्पाद होते हैं उन्हें बैलगाड़ी में लादा जाता है एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने के लिए। W E double L well. Well का हिंदी अर्थ होता है कुआं और कुआं से सिंचाई की जाती है। कुछ कुछ क्षेत्रों में सिर्फ कुएं से सिंचाई की जाती है। F E N C E fence. Fence का हिंदी अर्थ होता है बाड़ या बाड़ लगाना। फेंस नाउन और वर्ब दोनों है। फेंस नाउन और वर्ब दोनों ही है। जानवर फसलों को बर्बाद न करे इसके लिए बाड़ लगाया जाता है।
S H E P H E R D shepherd S W A I N swain. इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ गड़ेरिया होता है। खेती में गड़ेरिया का भी महत्वपूर्ण योगदान होता है, क्योंकि ये भेड़ों को पालते हैं। G R double E N E R Y greenery. V E R D U R E verdure. Greenery और वर्जर, इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ हरियाली होता है। जब खेती होगी तो स्वाभाविक रूप से वहाँ हरियाली रहेगी। S H O V E L shovel. Shovel का हिंदी अर्थ होता है बेलचा। खेतों में खाद को फेंकने के लिए बेलचा का प्रयोग किया जाता है। A G R I C U L T U R E agriculture. C U L T I V A T I O N cultivation. Agriculture और कल्टीवेशन इन दोनों ही वर्ड्स का हिंदी अर्थ कृषि होता है। W A T E R I N G D O W N watering down. Watering down का हिंदी अर्थ होता है सिंचाई करना। सिंचाई के लिए कई साधनों का प्रयोग किया जाता है। कुआँ, तालाब, हैंडपंप।